आज हम बात करेंगे लहसुन के बारे में। और लहसुन, जैसा कि आप जानते हैं कि लहसुन और प्याज दो एक ऐसी फसल है जो सर्दियों के मौसम में सबसे ज़्यादा उगाई जाती है और इसका स्थान जो है वो किचन गार्डन में भी है और कई लोग इसको बड़े स्तर पे जैसे एकड़ या हेक्टेयर में भी लगाते हैं। दोनों को माना जाता है कि ये दोनों ही औसतन दोनों का लगाने का समय करीब करीब एक है। एक की नर्सरी दी जाती है, दूसरे को हम सीधा जो उसकी कलियाँ होती है उसको हम लगाते हैं। तो लहसुन के बारे में आज बात करेंगे और सबसे बड़ी जो समस्या आती है आज उसके बारे में चर्चा करेंगे। तो आज मैं आपको बता दूँ कि लहसुन के बारे लहसुन में एक समस्या आती है जिसको कहते हैं खरपतवार नियंत्रण। खरपतवार नियंत्रण एक ऐसा विषय है जिसमें किसान कई बार बहुत ज़्यादा मेहनत लगाता है। खास करके वो ये सोचता है कि मैं मैनुअली इसको, इसमें घास निकालूँगा और लहसुन का पौधा थोड़ा टेंडर भी होता है, नाजुक होता है। और इसके जो पौधे से कली से कली के बीच में या लाइन से लाइन की दूरी जो है वो हम वैसे तो 10 सेंटीमीटर कहते हैं, लेकिन किसान थोड़ा कम ही रखता है और पौधे से पौधे के बीच की दूरी करीब सात सेंटीमीटर से आठ सेंटीमीटर, तो वो भी किसान कम रखता है। तो कई बार उसके बीच में पैर रखने की भी जगह नहीं होती है और इसकी गुड़ाई करना थोड़ा मुश्किल होता है। तो आज मैं जो बात करने जा रहा हूँ वो केमिकल वीड कंट्रोल के बारे में कि अगर आपके बड़े स्तर पे आपने लहसुन लगाया है और लहसुन की खेती आप कर रहे हैं तो आपको जो खरपतवार नियंत्रण है वो कैसे करेंगे। तो उस उसके लिए नॉर्मली तो हम मैनुअल बीडिंग ही लहसुन में हम करते हैं। और मैनुअल बीडिंग का मतलब है कि जब हम लहसुन लगाते हैं तो हमारा जो पूरा उद्देश्य होता है, पूरी जो बात, जो हमारा टारगेट होता है वो होता है कि कम खर्च में हम जो खरपतवार नियंत्रण है वो कर लें। तो किसानों, किसान भाइयों को जो ये समस्या आती है कि कई बार टाइम से लेबर नहीं मिल पाता है या कई बार ऐसा भी होता है कि बारिश ज़्यादा हो गई या गुड़ाई करने में मुश्किल होती है और खेत अगर बड़े हैं तो इस कंडीशन में एक साथ खरपतवार निकालना बहुत मुश्किल होता है। और इसका किसानों का जो जो लेबर होती है या जो हम मजदूर लगाते हैं उसमें लेबर भी का भी जो आउटपुट निकलता है वो उतना ज़्यादा नहीं निकल पाता है। तो उस कंडीशन में किसान कई बार लहसुन की बड़े स्तर पे खेती करने से हिचकिचाते हैं। वैसे तो इसका सबसे बढ़िया टेक्निक तो हम मानते हैं कि मल्चिंग जो है, जैसे पलवार बिछाना बोलते हैं कि मल्चिंग अगर बिछा दी जाए तो लहसुन में तो इसमें खरपतवार कम आते हैं। खास करके धान की पुआल को बिछाया जाता है, इससे न्यूट्रिएंट में मैंने मैनेज हो जाता है, जो पोषक तत्व है वो भी मिलते हैं, उसके साथ खरपतवार कम निकलते हैं। और लेकिन कई बार के जो किसान मीडियम साइज के किसान है या जिसको बोल सकते हैं जो दो कनाल तीन कनाल में या बीघे वगैरह में लहसुन लगाते हैं, उनके लिए ये समस्या रहती है कि यार या वहाँ पे पलवार नहीं मिल पाता है, खास करके धान का पुआल वगैरह जहाँ नहीं खेती होती है, तो उस कंडीशन में केमिकल वीड कंट्रोल सबसे बड़ा ऑप्शन होता है। तो केमिकल वीड कंट्रोल को हम कैसे करें और क्यों करें। केमिकल वीड कंट्रोल यानी रासायनिक खरपतवार नियंत्रण जो करने का जो टेक्निक है, उसके बारे में किसानों को मैं थोड़ा सा <laughs> ये बता दूँ कि लहसुन में और प्याज में दोनों में थोड़ा थोड़ा सा अंतर है। अगर आप लहसुन की गुड़ाई बिजाई कर रहे हैं, बिजाई का मतलब आप सीधे रोपाई करते हैं, जब इसकी कलियाँ लगाते हैं तो लगाने के बाद जब इसको आप ढक देते हैं तो ढकने के बाद अगर आप चाहें तो इसके ऊपर पेंडीमिथिलीन जिसको स्टॉम्प बोलते हैं, उसका स्प्रे पूरे खेत में बिजाई के तुरंत बाद 24 घंटे के अंदर अगर आप कर देते हैं तो 4 से 5 एमएल प्रति लीटर पानी लीटर पानी में यह दवा मिलाई जाती है और मिला करके इसको अच्छी तरह से स्प्रे कर दिया जाए, छिड़काव कर दिया जाए। और ध्यान ये रखना पड़ता है कि जब इसमें हम स्प्रे करते हैं तो इसमें हम पीछे की ओर चलते हैं ताकि जो छिड़काव वाला एरिया है उस पर वो डिस्टर्ब ना हो। तो अगर इसका स्प्रे करते हैं तो ऐसा माना जाता है, ऐसा देखा गया है कि 40 से 45 दिन तक करीब करीब जो हमारा जो खेत है या लहसुन का जो क्रॉप है वो करीब करीब खरपतवार से रहित रहता है। इस कंडीशन में कई बार ऐसी समस्या आ जाती है कि आपने स्प्रे किया और तुरंत बारिश हो गई या कोई पशु उसमें से घूम गया या या किसी तरह से लापरवाही अगर इसमें बरती गई या अच्छी तरह से स्प्रे नहीं हो पाया तो ये खरपतवार पुनः उग जाते हैं और ये समस्या इतनी ज़्यादा गंभीर हो जाती है। खासकर वो किसान जो गोबर की खाद ज़्यादा यूज़ करते हैं, तो गोबर की खाद जब हम लहसुन के खेत में पहले डालते हैं तो अगर वो सड़ी हुई गोबर की खाद नहीं है, पूरी अच्छी तरह से वो सड़ी नहीं है, तो उस कंडीशन में जो गोबर की खाद नहीं सड़ने के कारण उसमें जो खरपतवार है उसके जो बीज हैं वो रह जाते हैं। तो उन बीजों को, उन में जो जो बीज रह जाते हैं उस कंडीशन में उसका जर्मिनेशन जो है लहसुन, क्योंकि लहसुन जर्मिनेट करने में और ग्रोथ करने में टाइम लगाता है, कम से कम पंद्रह दिन का टाइम लग जाता है उसको अच्छी तरह से पत्ते निकलने में। तो उस कंडीशन में हम किसानों को कहते हैं कि या तो आप खे, खेत में बिल्कुल सड़ी गड़ी सली गड़ी गली जो गोबर की खाद है वही प्रयोग करें, ना कि कच्चा गोबर का खाद डालें। दूसरा, खेत अगर खाली है तो कम से कम गर्मियों में इसकी को अच्छी तरह से जुताई वगैरह कर दें ताकि खरपतवार के जो घास के बीज वगैरह है वो सड़ जाए या गल जाए। तो लेकिन किसानों के पास कई बार जो सब्जियां लगाते हैं उनके पास इतना टाइम नहीं होता है, वो सोचते हैं कि हम इसको लगाएं कि नहीं, हम इसमें इतना टाइम हमारे पास नहीं है, लगाने का टाइम हो गया, खेत अभी खाली हुआ है, कोई भी क्रॉप लगाई है उसके बाद जब खेत खाली होता है, जैसे मक्की लगाई है उसके बाद या तो और भी सब्जियां हैं जो सीजनल लगाते हैं, तो खेत खाली होने के बाद दो चार दिन का या पाँच दिन का टाइम बचता है, तो उस कंडीशन में किसानों के पास ये ऑप्शन थोड़ा कम रह जाता है कि जो है खेत को हम जुताई करके थोड़े दिन के लिए छोड़ दें। तो दूसरा पहला जो मैंने रासायनिक उपचार बताया वो है पेंडीमिथिलिन का, जिसको हम पौध की रोपाई के मतलब बीज की रोपाई के पैंतालीस से पैंतालीस घंटे में घंटे यानी अड़तालीस घंटे के अंदर आप इसको जो है इसका अच्छी तरह से खेत में स्प्रे कर दें और उस खेत में फिर घूमे नहीं। तो ये माना जाता है कि इसमें आपका जो है खरपतवार तीस से पैंतीस चालीस दिन तक ये खेत खाली रहता है। और लहसुन का पत्ता ज़्यादा चौड़ा भी नहीं होता है तो ये बहुत ज़्यादा खेत के मिट्टी को कवर भी नहीं कर पाता है तो खरपतवार के पौधे के उगने का या उसके उसके बीज को अंकुरित होने का बहुत टाइम मिल जाता है। तो इसके अगर खरपतवार, इसको तो हम प्री इमरजेंस कहते हैं कि घास के निकलने से पहले अगर हमको खरपतवार नियंत्रण करना है, लेकिन अगर खरपतवार निकल गया है और फिर हमको नियंत्रण करना है और हमारे पास टाइम ऐसा नहीं है तो हमारे पास पोस्ट इमरजेंट हर्बिसाइड जिसको हम ऑक्सीफ्लोराफेन कहते हैं, मैंने यहाँ पे लिखा है फॉक्सीफ्लोराफेन, जिसको हम गोल्ड के नाम से या गोल्ड ऑक्सी गोल्ड के नाम से कई तरह से नाम से आता है और उसमें जो केमिकल है वो है ऑक्सीफ्लोराफेन। ये दवाई बहुत ही अच्छी है और इसका प्रयोग आप कर सकते हैं। तो इसका प्रयोग करने का तरीका कैसे है, जब आपका लहसुन का लहसुन में को आपने बिजाई कर दिया, पौधे निकल गए, पत्ते लहसुन के दो से तीन आने शुरू हो गए और साथ साथ में अगर घास भी आना शुरू हो गया तो उस कंडीशन में अगर घास का आकार एक सेंटीमीटर के करीब है, उससे ज़्यादा ऊंचाई नहीं हुई है, एक सेंटीमीटर से छोटे हैं, तो उस कंडीशन में आप पहला स्प्रे एक दस पंद्रह लीटर का जो पंप होता है उसमें दो तीन तीन एम एल दवाई आप डालिए, ढाई से तीन एम एल, पूरे पंप में तीन एम एल दवाई, यानी कि पंद्रह लीटर में कभी ऐसा ना गलती करें कि एक लीटर में तीन एम एल, पंद्रह लीटर में आपने तीन एम एल दवाई ऑक्सीफ्लोराफेन डालना है। अच्छे कंपनी का आप लीजिए और इसको आप यूनिफॉर्मली स्प्रे कर दिए तो आप देखेंगे इसमें कि चौड़ी पत्ती वाले और पतले पत्ती वाले दोनों खरपतवार इसमें नष्ट हो जाते हैं। ध्यान यहाँ क्या रखना है, सावधानी कि आपने ये देखना है कि जब हम स्प्रे करते हैं तो दवाई जो मिलाया जाता है वो अपनी देखरेख में मिलाएं, क्योंकि दवाई की मात्रा बहुत कम है। एक मतलब पंद्रह लीटर पानी में तीन एम एल ही दवाई मिलानी है। जो ढक्कन आता है उसमें लिखा होता है तीन एम एल, पाँच एम एल, दो एम एल, तीन एम एल, तो उसी ढक्कन से नाप करके आप उसको, ये तो है जो अगर बिजाई के पंद्रह से बीस दिन के बाद आपने पहला स्प्रे करना है। अगर फिर भी खरपतवार रह जाते हैं थोड़े बहुत जो पूरी तरह से खत्म नहीं होते, तो उस कंडीशन में आप दूसरा बार जो करीब करीब 25 से 30 या 40 दिन का हो जाएगा, 30 से 40 दिन का क्रॉप हो जाएगा जिसमें तीन चार पत्तियां आ जाती है, तो उस कंडीशन में इसकी मात्रा को थोड़ा बढ़ाना है, यानी करीब करीब चार से पाँच एम एल दवाई पंद्रह लीटर में। पहले तो आप, आपने डाला तीन एम एल और दूसरी बार आपने डालना है चार से पाँच एम एल, तो चार से पाँच एम एल दवाई आपने एक लीटर में डालना है, ए, एक पंप में डालना है और उसको स्प्रे करना है। इस ये दूसरा स्प्रे, पहला स्प्रे पंद्रह से बीस दिन बाद, दूसरा चालीस से पैंतालीस दिन बाद और तीसरा स्प्रे जो है वो करीब करीब साठ दिन के बाद, दो से ढाई महीने के बाद अगर ज़रूरत पड़ी तो आप तीसरा स्प्रे कर सकते हैं। उसके लिए आपने सात एम एल दवाई प्रति पंप, यानी पंद्रह लीटर में सात एम एल दवाई लेकर के उसका स्प्रे करना है। लेकिन ध्यान रखना है कि जब भी आप स्प्रे करते हैं तो दवाई की मात्रा किसी भी हालत में ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, किसी भी कंडीशन में, नहीं तो इसके पत्ते के ऊपर पीलापन आ सकता है, पौधे का ग्रोथ रुक सकता है। पौधे मरेंगे तो नहीं, लेकिन पौधों में आपको ऐसा लगेगा कि उसके पत्ते में पीलापन के निशान आने लगे हैं या कुछ पत्ते जो ऐसे हैं जो थोड़े मुरझाए जैसे लगेंगे, थोड़े दिन बीतने के साथ हो सकता है कि ये धीरे धीरे ठीक हो जाए, लेकिन नॉर्मली ये दवाई जो है बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है लहसुन में वीड कंट्रोल करने के लिए। लहसुन में खरपतवार नियंत्रण करना मुश्किल काम है, मैंने जैसे बताया कि इसमें गुड़ाई करना, गुड़ाई के साथ साथ, लेकिन खरपतवार लहसुन के ग्रोथ को बहुत बुरी तरह से प्रभावित करता है, खास करके जो सीजनल घास होते हैं उनका जो ग्रोथ ज़्यादा होता है तो उनकी जड़ें इतनी ज़्यादा फैल जाती है कि लहसुन को पूरा पूरी तरह से बढ़ने नहीं देता। तो ये खरपतवार आप जो नासी जो मैंने बताया है, इसका उपयोग करके आप लहसुन में वीड कंट्रोल आसानी से कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, मैं आज आप लोग को खास करके लहसुन में खरपतवार नियंत्रण के बारे में बता रहा था और मैं कोशिश करूंगा कि आपको ये बात समझ में आ गई होगी, खास करके केमिकल वीड कंट्रोल का महत्व के बारे में, क्योंकि लहसुन में एक ऐसी क्रॉप है कि अभी भी इसका रेट, जैसे आज के प्रेजेंट डेट की बात करें तो दो सौ रुपये किलो लहसुन है, तो अच्छी आमदनी इसमें कमाई जा सकती है और खर्च भी कम किया जा सकता है। जो सबसे ज़्यादा खर्च लहसुन में होता है वो दो चीज़ों में होता है, एक है इसके बीज में, अगर बीज आपके अपने घर का है तो वो खर्च थोड़ा कम होगा, और दूसरा है इसमें खरपतवार नियंत्रण में। तो खरपतवार नियंत्रण अगर आप ठीक ढंग से करते हैं, केमिकल के द्वारा करते हैं, तो जो मैनुअल जो खरपतवार निकालने के ऊपर खर्च है वो आसानी से कम, लेबर कॉस्ट को बिल्कुल ख़त्म किया जा सकता है। यानी कि सौ, दो सौ से ढाई सौ रुपये की दवाई से आप करीब करीब एक एकड़ तक के फसल को आप, या एक एकड़ से कम, लेकिन आठ से सात से आठ कनाल के बीच में आप को खरपतवार नियंत्रण आसानी से कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, आज मेरे को आपको इसी के बारे में बताना था कि लहसुन में खरपतवार नियंत्रण कैसे करते हैं। आ, शायद आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी और मेरे समझ से इसका भी फ़ायदा भी आपको उठाए। कोई प्रश्न करना है तो आप मेरे को मेरा मोबाइल नंबर जो nine four one eight four nine four three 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 है, इस पर आप कॉल कर सकते हैं। आ, तो किसान भाइयों, हम दूसरे वीडियो में आप लोग को प्याज में खरपतवार नियंत्रण के बारे में विस्तृत जानकारी।